हेलो फ्रेंड्स, यदि आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो या आपको शौक है नॉवेल्स, पोइट्री और स्टोरी पढ़ने का, तो आइए हमारे channel GK with masti sandeep goyal पर। यहाँ आपको बेहतरीन से बेहतरीन उपन्यास, कहानी और कविताएँ मिलेंगी और पढ़ने के लिए काफ़ी ऑडियो बुक्स मिलेंगी। तो अगर आपको ये पसंद आए तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना न भूलिए।
स्मरणीय तथ्य। राष्ट्रीय। एक, भारत की बंगाली फिल्मों एवं थिएटर के किस वयोवृद्ध अभिनेता को फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से 30 जनवरी 2018 को सम्मानित किया गया? सौमित्र चटर्जी। बंगला फिल्मों के ख्याति प्राप्त अभिनेता सौमित्र चटर्जी को फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान लीजन ऑफ ऑनर से फ्रांस के राजदूत ने कोलकाता में सम्मानित किया। सौमित्र चटर्जी की प्रसिद्ध फिल्मों में अपूर्व संसार व चारुलता सम्मिलित हैं। दो, दक्षिण भारतीय फिल्मों के प्रसिद्ध अभिनेता कमल हासन ने राजनीति में प्रवेश करते हुए 21 फरवरी 2018 को कौन सी राजनीतिक पार्टी बनाई है? मक्कल निधि मय्यम। दक्षिण भारतीय फिल्मों के सफल अभिनेता रहे कमल हासन ने तमिलनाडु में परमाकुडी में अपनी नई राजनीतिक पार्टी मक्कल निधि मय्यम बनाने की घोषणा की। इसके साथ ही अपनी पार्टी का ध्वज, जिसमें सफेद पृष्ठभूमि पर छह हाथ और एक सितारा बना हुआ है, का अनावरण भी किया। तीन, Mazagon dock ship builders limited Mumbai द्वारा निर्मित स्कॉर्पियन श्रेणी की तीसरी किस पनडुब्बी का जलावतरण 31 जनवरी 2018 को अरब सागर में किया गया? आईएनएस करंज। आईएनएस करंज पनडुब्बी फ्रांसीसी नौसैनिक कंपनी डीसीएनएस के सहयोग से भारत में बनाई गई है। इस प्रकार की छह पनडुब्बियों की निर्माण श्रृंखला में ये तीसरी है। इस श्रेणी की दो पनडुब्बियां आईएनएस कलवरी एवं आईएनएस खंडेरी का जलावतरण हो चुका है। अन्य तीन वेला और वगीर एवं वगशीर अभी निर्माणाधीन हैं। चार, भारत के पड़ोसी राष्ट्र भूटान ने भारत में किस नगर में अपना वाणिज्य दूतावास 2 फरवरी 2018 को खोला? गुवाहाटी, असम। भूटान ने गुवाहाटी में अपना वाणिज्य दूतावास कॉन्सुलेट फरवरी 2018 में खोला है। इससे पूर्व बांग्लादेश ने मई 2017 में गुवाहाटी में वाणिज्य दूतावास खोला था। गुवाहाटी इस समय एक वाणिज्यिक नगर बनता जा रहा है। पांच, भारत की किस महिला क्रिकेट खिलाड़ी ने एक दिवसीय क्रिकेट में 200 विकेट लेने का रिकॉर्ड फरवरी 2018 में बनाया?
झूलन गोस्वामी। भारत की महिला क्रिकेट खिलाड़ी झूलन गोस्वामी ने साउथ अफ्रीका के विरुद्ध खेलते हुए फरवरी 2018 में 200वां विकेट लिया। झूलन गोस्वामी 2008 से 2011 तक भारतीय महिला टीम की कप्तान रही हैं। छह, पश्चिम बंगाल में कोलकाता में किस सस्पेंशन स्टील पुल की 3 फरवरी 2018 को पिचहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई गई? हावड़ा ब्रिज। कोलकाता में हुगली नदी पर निर्मित हावड़ा ब्रिज का उद्घाटन 3 फरवरी 1943 को हुआ था। इसका निर्माण 1936 से 1942 के मध्य हुआ था। इसमें प्रयोग अधिकांश स्टील टाटा स्टील ने सप्लाई की थी। वर्तमान में इसका आधिकारिक नाम रविंद्र सेतु है। सात, कौन सी इंडियन नेवल सेलिंग वेसल जिसके संचालक दल में केवल महिलाएँ सम्मिलित हैं, विश्व की परिक्रमा कर रहा है? आईएनएसवी तारिणी। आईएनएसवी तारिणी नौका की कप्तान लेफ्टिनेंट कमांडर वर्तिका जोशी हैं तथा अन्य सहयोगी हैं lieutenant commander Pratibha Jamwal, P Swati, lieutenant S Vijaya Devi, B Aishwarya एवं पायल गुप्ता। इस अभियान का नाम नाविक सागर परिक्रमा रखा गया है। ये अभियान 10 सितंबर 2017 में गोवा से प्रारंभ हुआ है तथा मार्च 2018 में गोवा में ही समाप्त हो जाएगा। आठ, जम्मू कश्मीर की चार नदियों को केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया है। झेलम, चिनाब, सिंधु, रावी। भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण Inland Waterways Authority of India द्वारा जम्मू कश्मीर की चार नदियों झेलम, चिनाब, सिंधु व रावी को राष्ट्रीय जलमार्ग के रूप में विकसित किया जाएगा। नौ, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल संस्था द्वारा फरवरी 2018 में जारी भ्रष्टाचार सूचकांक सूची 2017 में भारत का कौन सा स्थान है? इक्यासीवां। बर्लिन स्थित गैर सरकारी संस्था एनजीओ ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा फरवरी 2018 में जारी भ्रष्ट राष्ट्रों की सूची में भारत का इक्यासीवां स्थान है। पिछले वर्ष 2016 में भारत का सूची में उनासीवां स्थान था, लेकिन 100 अंकों में से भारत को 2016 व 2017 में 40-40 अंक प्राप्त हुए हैं। दस, भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने फरवरी 2018 में किन तीन राष्ट्रों की यात्रा संपन्न की? फिलिस्तीन, संयुक्त अरब अमीरात, ओमान। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 9 से 12 फरवरी 2018 में फिलिस्तीन, संयुक्त अरब अमीरात एवं ओमान की यात्रा की। फिलिस्तीन सरकार ने नरेंद्र मोदी को वहाँ का विदेशियों को दिए जाने वाले सर्वोच्च पुरस्कार Grand Collar of the State of Palestine, Grand Collar of the State of Palestine से सम्मानित किया गया। 11 भारत व वियतनाम की सेनाओं का पहला संयुक्ताभ्यास 2018 में किस नाम से संपन्न हुआ? विनबैक्स।
भारत व वियतनाम की सेनाओं का पहला संयुक्त अभ्यास 29 जनवरी से 3 फरवरी 2018 को मध्य प्रदेश के जबलपुर में संपन्न हुआ। 12 ऑटो एक्सपो 2018 कहाँ आयोजित हुआ? नई दिल्ली व greater Noida. SIAM, society of Indian automobile manufacturers व ACMA automotive component manufacturers association द्वारा भारतीय उद्योग परिसंघ सीआईआई के सहयोग से चौदहवें ऑटो एक्सपो का आयोजन 8 से 11 फरवरी 2018 को वाहन प्रदर्शनी ग्रेटर नोएडा में तथा संबंधित कंपोनेंट प्रदर्शनी नई दिल्ली में प्रगति मैदान में संपन्न हुई। पृष्ठ छप्पन, तेरह, पहले खेलो इंडिया स्कूल गेम्स में ओवरऑल मेडल सूची में कौन विजेता रहा? हरियाणा। केंद्र सरकार के युवा मामले एवं खेल मंत्रालय द्वारा पहले खेलो इंडिया स्कूल गेम्स 31 जनवरी से 8 फरवरी 2018 को नई दिल्ली में आयोजित किए गए। इनमें ओवरऑल प्रथम स्थान हरियाणा ने प्राप्त किया। दूसरा तथा तीसरा स्थान क्रमशः महाराष्ट्र व दिल्ली का रहा। अंतर्राष्ट्रीय प्रश्न पहला, अब तक सर्वाधिक आयु के किस टेनिस खिलाड़ी ने विश्व रैंकिंग में प्रथम स्थान 19 फरवरी 2018 को प्राप्त किया? Roger Federer. स्विट्जरलैंड के टेनिस खिलाड़ी रोजर फेडरर को 36 वर्ष की आयु में फरवरी में विश्व रैंकिंग में प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। आंद्रे अगासी ने 33 वर्ष की आयु में प्रथम रैंकिंग जुलाई 1999 में प्राप्त की थी। फेडरर प्रथम रैंकिंग प्राप्त करने वाले सर्वाधिक आयु के खिलाड़ी हैं। प्रश्न दो, दुनिया की पहली नागरिक रोबोट कौन है जिसने फरवरी 2018 में भारत में हैदराबाद में आयोजित World Congress on Information Technology में भाग लिया? सोफिया। सोफिया रोबोट को डेविड हैंसन की हांगकांग आधारित कंपनी हैंसन रोबोटिक्स ने 2015 में बनाया है तथा मार्च 2016 में इसे अमेरिका में टेक्सास में एक उत्सव में पहली बार प्रस्तुत किया गया था। अक्टूबर 2017 में सऊदी अरब ने इसे नागरिकता प्रदान कर दी। सोफिया पहली रोबोट है जिसे किसी देश की नागरिकता प्राप्त है। ये चौंसठ प्रकार के हाव भाव प्रदर्शित करने में सक्षम है। प्रश्न तीन, तेईसवें शीतकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन फरवरी 2018 में कहाँ हुआ? दक्षिण कोरिया, प्योंगचांग में। तेईसवें शीतकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन दक्षिण कोरिया में प्योंगचांग में 9 से 25 फरवरी 2018 को संपन्न हुए। प्रश्न चार, भारत के पड़ोसी राष्ट्र बांग्लादेश की किस पूर्व महिला प्रधानमंत्री को वहां की एक अदालत ने पांच वर्ष की सजा फरवरी 2018 में सुनाई है? Khaleda Zia. Bangladesh nationalist party की खालिदा जिया को वहां की विशेष अदालत ने धन के दुरुपयोग से संबंधित एक मामले में पांच वर्ष की सजा 8 फरवरी 2018 को सुनाई। खालिदा जिया बांग्लादेश की पहली महिला प्रधानमंत्री थीं।
प्रश्न पाँच, किस राष्ट्र की क्रिकेट टीम ने आईसीसी अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2018 जीता? भारत। न्यूजीलैंड में 13 जनवरी से 3 फरवरी को संपन्न अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप भारत की टीम ने ऑस्ट्रेलिया की टीम को हराकर जीता। भारत ने ये कप इससे पूर्व 2000, 2008 व 2012 में भी जीता था। भारतीय टीम के कोच राहुल द्रविड़ तथा कप्तान पृथ्वी शॉ थे। प्रश्न छह, वर्ष 2018 के doctor Akhilesh Das Gupta India open badminton tournament में पुरुष एवं महिला एकल खिताब क्रमशः किसने जीते? Shi Yuqi व झांग बीवेन। चीन के Shi Yuqi ने चीनी ताइपे के चोट तिएन चेन को हराकर पुरुष एकल तथा अमेरिका की झांग बीवेन ने भारत की पीवी सिंधु को हराकर महिला एकल का खिताब जीता। टूर्नामेंट का आयोजन नई दिल्ली में जनवरी फरवरी 2018 में किया गया था। प्रश्न सात, बेल्जियम के किस खिलाड़ी को इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन एफआईएच के 2017 के पुरस्कारों में पुरुष प्लेयर ऑफ the year और rising star of the year का अवार्ड देने की घोषणा फरवरी 2018 में की गई? Arthur von Doren. International hockey federation ने बेल्जियम के आर्थर वॉन डोरेन को पुरुष वर्ग में तथा अर्जेंटीना की डेल्फिना मेरिनो को वर्ष 2017 का प्लेयर ऑफ the year घोषित किया है। अर्जेंटीना की ही मारिया जोसे ग्रनाटो को महिला rising star of the year का अवार्ड प्रदान किया है। प्रश्न आठ, किस कार निर्माता कंपनी की स्पेस स्पोर्ट्स कार को अंतरिक्ष में 6 फरवरी 2018 को भेजा गया? टेस्ला। अमेरिका की इलेक्ट्रिक कार बनाने वाली कंपनी टेस्ला के एलन मस्क ने space sports car Tesla Roadster को स्पेस 10 एजेंसी के फाल्कन हैवी रॉकेट द्वारा फ्लोरिडा से 6 फरवरी 2018 को सफलतापूर्वक अंतरिक्ष में भेजा है। लाल रंग की कार की ड्राइविंग सीट पर स्पेस सूट पहने हुए एक पुतला, जिसका नाम स्टारमैन है, बैठा हुआ है। ये कार मंगल ग्रह से आगे निकल चुकी है। प्रश्न नौ, छठी world government summit world government summit का आयोजन फरवरी 2018 में कहाँ संपन्न हुआ? दुबई, यूएई। संयुक्त अरब अमीरात के दुबई में छठी वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट का आयोजन किया गया, जिसमें भारत विशेष सम्मानित अतिथि था। भारत की ओर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसे संबोधित किया। इस यात्रा के दौरान अबू धाबी में एक भव्य एवं विशाल हिंदू मंदिर के निर्माण के लिए नरेंद्र मोदी ने शिलान्यास भी किया।
प्रश्न दस, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा फरवरी 2018 में जारी वार्षिक भ्रष्टाचार सूचकांक 2017 में सबसे कम भ्रष्ट राष्ट्र कौन सा है? न्यूजीलैंड। बर्लिन स्थित गैर सरकारी संगठन एनजीओ ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा फरवरी 2018 में जारी भ्रष्टाचार सूचकांक करप्शन परसेप्शन इंडेक्स सूची में सबसे कम भ्रष्ट न्यूजीलैंड तथा दूसरे स्थान पर डेनमार्क है। सर्वाधिक भ्रष्ट राष्ट्र सोमालिया तथा दूसरे स्थान पर साउथ सूडान है। 11 वर्ल्ड अर्बन फोरम का नौवां अधिवेशन 7 से 13 फरवरी 2018 को कहाँ संपन्न हुआ? Kuala Lumpur, Malaysia. World Urban Forum की स्थापना शहरीकरण की समस्याओं के समाधान के लिए संयुक्त राष्ट्र ने 2001 में की थी। इसके नौवें अधिवेशन में संयुक्त राष्ट्र के न्यू अर्बन एजेंडा 2030 को स्वीकार किया गया। इस जिसके अनुसार सिटीज 2030 the cities for all का लक्ष्य रखा गया। 2020 में वर्ल्ड अर्बन फोरम का दसवां वार्षिक अधिवेशन अबू धाबी में प्रस्तावित है। अंतिम प्रश्न प्रश्न बारह, पाकिस्तान की मानवाधिकारों के लिए कार्य करने वाली किस महिला वकील एवं समाज सेविका का फरवरी 2018 में निधन हो गया? अस्मा जहांगीर। पाकिस्तान में मानवाधिकारों की सुरक्षा के लिए स्थापित प्रथम मानवाधिकार आयोग की सह संस्थापक एवं अध्यक्ष रही अस्मा जहांगीर का 11 फरवरी 2018 को निधन हो गया। पृष्ठ सत्तावन।